प्रेम बिल्कुल अनूठी बात है। उसका बुद्धि से कोई संबंध नहीं है। प्रेम का विचार से कोई संबंध नहीं है। जैसा ध्यान निर्विचार है, वैसा ही प्रेम भी निर्विचार है। और जैसे ध्यान बुद्धि से नहीं संभाला जा सकता, वैसे ही प्रेम भी बुद्धि से नहीं संभाला जा सकता। ध्यान और प्रेम करीब करीब एक ही अनुभव के दो नाम हैं। जब किसी दूसरे व्यक्ति के संपर्क में ध्यान घटता है तो हम उसे प्रेम कहते हैं, और जब बिना किसी दूसरे व्यक्ति के अकेले ही प्रेम घटता है तो हम उसे ध्यान कहते हैं। ध्यान और प्रेम एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ध्यान और प्रेम एक ही दरवाजे का दो नाम है, दो अलग अलग स्थानों से देखा गया। अगर बाहर से देखोगे तो दरवाज़ा प्रेम है, और अगर भीतर से देखोगे तो दरवाज़ा ध्यान है। जैसे एक ही दरवाजे पर बाहर से लिखा होता है एंट्रेंस यानी प्रवेश, और भीतर से लिखा होता है एग्जिट यानी बहिर्गमन। वह दरवाज़ा दोनों काम करता है। अगर बाहर से उस दरवाजे पर आप पहुँचे तो लिखा है प्रेम, अगर भीतर से उस दरवाजे को अनुभव किया तो लिखा है ध्यान। ध्यान अकेले में ही प्रेम से भर जाने का नाम है। ध्यान अकेले में ही प्रेम से भर जाने का नाम है, और प्रेम दूसरों के साथ ध्यान में उतर जाने की कला है। ध्यान अकेले में ही प्रेम से भर जाने का नाम है और प्रेम दूसरों के साथ ध्यान में उतर जाने की कला है।
Friends, if you like this video, you can subscribe my channel and hit the bell icon and share my videos with your friends. Thank you for watching this video.